नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है आपका इंडिया की बात में, वो कार्यक्रम जिसमें मेरे साथ होते हैं उर्मिलेश और भाषा। आप दोनों का स्वागत है। और आज इंडिया की बात में दो मुद्दे आपके सामने। मोदी सरकार की महत्वाकांक्षी अग्निपथ को लेकर देश में बवाल, मुद्दा नंबर एक होगा, और दूसरा प्रयागराज में जो बुलडोजर चला है उससे उठते सवाल, संवेदनहीन मीडिया, उदासीन अदालतें। मगर सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे अग्निपथ की। जी हां, शायद मोदी सरकार ने कल्पना नहीं की होगी कि वो सैनिक भर्ती को लेकर एक कार्यक्रम लेकर आते हैं और युवा उससे इतना नाराज होता है कि आज देश के अलग-अलग हिस्सों से युवा जो है वो ट्रेनें जला रहा है, बसें जला रहा है, अपना विरोध दर्ज कर रहा है। वो सवाल पूछ रहा है कि आप चार साल तक मुझे नौकरी तो दे देंगे, मगर उसके बाद क्या? जी हां, वो ये सवाल पूछ रहा है। सवाल ये भी पूछा जा रहा है कि चार साल तक आप एक व्यक्ति को हथियारों की ट्रेनिंग देंगे और फिर आप उसे समाज पर छोड़ देंगे। ये तमाम मुद्दे हैं। और साथ ही इस सरकार ने पूर्व सैनिकों की चेतावनी को भी पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया। क्या है इस मुद्दे का पंच? सबसे पहले रुख करना चाहेंगे हम उर्मिलेश का। उर्मिलेश जी।
अभिसार, आ, ये अनोखी स्कीम है रोजगार के नाम पर जो रोजगार की उम्र में युवाओं को बेरोजगार करने वाली है। आप उनको रखोगे और चार साल के बाद कहोगे कि चले जाओ, तो ये मैं समझता हूँ कि नीतिगत स्तर पर ये मूर्खतापूर्ण है, इसके पीछे कोई विजन नहीं है, पता नहीं कैसे ये आ गई।
शुक्रिया उर्मिलेश जी। क्या है इस खबर का पंच? भाषा।
देखिए अभिसार, मेरा बहुत साफ मानना है कि ऐसा करके भाजपा अपने निजी हितों के लिए, आरएसएस के हितों के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा से बहुत बड़े पैमाने पर खिलवाड़ कर रही है। सारे देश को बेचते बेचते अब सेना को भी ठेके पे जा रही है। एक बात बहुत साफ, सेना में भर्ती भाजपा की रसोई का कोई पकवान नहीं है कि आप आज ये कर रहे हैं और कल वो पकाना चाहते हैं, यह सरासर गलत है। अभिसार, आपका पंच क्या है, आप कैसे देखते हैं इस खबर को?
इस खबर पर मेरा पंच यह है भाषा कि जब भी कोई सरकार फैसला करती है ना, तो उसके पीछे आत्ममंथन होता है, उसके पीछे एक सोच होती है। और जब कोई सरकार गलती करे तो उसे कटघरे में रखा जाता है। मोदी सरकार को कटघरे में कोई नहीं रखता, उसकी कोई जवाबदेही नहीं है।
कृषि कानून ये लेकर आते हैं, मीडिया उसे मास्टर स्ट्रोक बताता है, जब कानून वापस लेते हैं उसे भी मास्टर स्ट्रोक बताता है। आज जब मोदी सरकार ये तमाम फैसले कर रही है तो उन्हें कोई कटघरे में नहीं रख रहा है, और ये तमाम चीजें इसलिए हो रही हैं क्योंकि मोदी सरकार की कोई जवाबदेही नहीं है। और जैसा कि अब हम चर्चा में आपको बतलाने वाले हैं कि किस तरह से मोदी सरकार की कोई जवाबदेही नहीं है और वो कुछ नहीं कर रहे हैं। सबसे पहले भाषा मैं आपसे शुरुआत करना चाहूँगा। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस का अपना एक आंकड़ा है और उसमें बताया गया है कि नौकरियों में पिछले चार सालों में 80 फीसदी की गिरावट आई है। सबसे बड़ा शिगुफा जो मोदी सरकार या उनका प्रचार तंत्र फेंक रहा है कि चार साल बाद हम उन्हें पैरामिलिट्री फोर्सेस में भर्ती करेंगे। अरे आप जो मौजूदा भर्तियाँ हैं उन्हें तो आप पूरा कर नहीं रहे हैं, आप बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं। तो चूँकि इनकी जवाबदेही नहीं है, कुछ भी कह रहे हैं बिल्कुल ये।
और देखिए, इसीलिए आपको दिखाई दे रहा है कि बड़े पैमाने पर नौजवान सड़कों पे उतरे हुए हैं, क्योंकि 2014 में हर साल वो दो करोड़ नौकरी देने का वादा कर चुके हैं। हम जानते हैं नौकरियों का क्या स्थिति है, उस हिसाब से 12 करोड़ नौकरियाँ,
और अच्छा, वो दो करोड़ अब दस लाख हो गई।
और अब वो 2014 से चलते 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 वो 10 लाख हो गई है, और उसमें भी सेना में छियालीस हजार की बात है। तो सबसे बड़ी पैमाना मुझे लगता है खिलवाड़ जो किया है, और 2024 का जो चुनाव है, मतलब 18 महीने, मतलब आप नौजवानों के भविष्य के साथ जो इतना बड़ा खिलवाड़ कर रहे हैं कि 17.8 साल की उम्र से लेकर चौ, मतलब अब उन्होंने कर दिया है उसको 23 साल, लेकिन 21 साल तक।
जी। हम्म।
तो जो नौकरी और परमानेंट नौकरी के लिए हम जानते हैं, हमने देखा है कि लोग मशक्कत करते हैं, दौड़ भाग करते हैं ताकि नौकरी मिले। सरकारी नौकरी मतलब गारंटी, और यहाँ देखिए कि कोई गारंटी नहीं, चार साल बाद आप सड़क पर, आप गार्ड बनिए, होम गार्ड बनिए, पीएससी बनिए, या मुझे जो खतरा दिखाई दे रहा है एक अलग ढंग का
हम्म। मिलिशिया।
मिलिशिया तैयार करने की तैयारी है हमारे आपके पैसों से।
उर्मिलेश जी, मैं आपसे यहाँ पर पूछना चाहता हूँ कि देखिए, अभी यह भी तय नहीं है कि भाई ये जो चार साल बाद निकलेंगे नौकरियों को लेकर तो चलिए असमंजस है, उन्हें किस तरह की डिग्री मिलेगी। आज ये खबर थी कि भाई उन्हें इग्नू को लेकर स्पेशलाइज्ड कोर्सेज के अंतर्गत डिग्रियाँ मिलेंगी। ये सरकार ये तमाम चीजों की प्लानिंग भी नहीं करती है, मगर कूद जाती है।
देखिए अभिसार, <clears throat> कोई प्लानिंग नहीं है बिल्कुल। इसकी तुलना मैं नोटबंदी से करता हूं। नोटबंदी में कैबिनेट को भी नहीं मालूम था कि उनकी सरकार इतने बड़े पैमाने पर इतना बड़ा फैसला करने जा रही है जो भारतीय अर्थव्यवस्था को ध्वस्त करने वाला फैसला साबित हो सकता है। ये ठीक उसी तरह की योजना है, किसी को नहीं मालूम। ये ये था कि अनाउंसमेंट हो रहा था कि भाई हम इस तरह का एक स्कीम ला रहे हैं, लेकिन कब लाएँगे, क्या उसका ब्लूप्रिंट होगा, किसी को एक्सप्लेन किए बगैर आपने डिफेंस के जो रिटायर्ड लोग हैं जिनसे कंसल्टेशन सरकार करती रहती है, ट्रेडिशन रही है, वन रैंक वन पेंशन का जब मामला उठा था तो आपको याद होगा भारतीय जनता पार्टी ने वन रैंक वन पेंशन को एश्योर करना चाहा, कहा कि हम ये लाएँगे, हम ये करेंगे, हम, और आप आज कर रहे हो कि उनको सैलरी भी गलत कम मिलेगी, उनको पेंशन नहीं मिलेगी, उनको कोई सुविधा नहीं मिलेगी।
हम्म। पेंशन देखिए, एक आम मध्यम वर्गीय भारतीय परिवार, गाँव का रहने वाला व्यक्ति, पेंशन, वो सुरक्षा इतनी अहम होती है भाषा,
जी, और
और अब, अब
वो चीज आप इंसान से छीन लेंगे तो क्या होगा?
और मजेदार नहीं, और मजेदार बात है कि यहाँ पर आप सेना में तो पेंशन से बाहर कर रहे हैं, लेकिन जब लोग सवाल पूछ रहे हैं नौजवान आज सड़क पे, जो देश का भविष्य है, कि भाई जो सांसद हैं, जो विधायक हैं, जो बाकी ब्यूरोक्रेट्स हैं, आप अपनी पेंशन क्यों नहीं छोड़ देते? अगर आपको देश की अर्थव्यवस्था की इतना चिंता है तो मोदी जी कैबिनेट की पेंशन खत्म कर दो, उनकी तनख्वाह कम कर दो, विधायकों की कम करो, आईएएस ऑफिसर्स की कम करो। और ये जो लेटरल एंट्री है उससे भी खतरा मुझे लगता है उर्मिलेश जी कि जो सबसे बड़ा इन्होंने किया है कि एक जो डिजाइन रहती है, जैसे नोटबंदी से एक डिजाइन थी, इसी तरह से इससे ये डिजाइन है कि नौजवानों को एक दूसरे ढंग के मिलिशिया में, इजराइल मॉडल है, बाकी भाजपा का और संघ का जो 2025 का मॉडल है कि आपकी अपनी फोर्स हो, ऐसी फोर्स जो
जी। हम्म। हम्म। जी।
पूरे भाषा पूरे देश में जितने जिले हैं अगर आप उनको काउंट कीजिए और स्टेट्स को काउंट कीजिए तो हर स्टेट से तकरीबन मैं गिन रहा था तीन सौ पचहत्तर से लेकर चार सौ सवा चार सौ लोग इसमें नियुक्त किए जाएँगे,
कहीं अकाउंटेबल ना हो।
हम्म।
क्योंकि छियालीस हजार आपको करना है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड पहले पहले फेज में। तो ये कौन लोग होंगे? आपके हाथ में है, आप उसके लिए कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं ले रहे, आप कोई उस तरह का नहीं कर रहे, तो कहीं इसके पीछे ये इरादा तो नहीं है कि हम कुछ खास लोगों को भर्ती करें, उनको इंजेक्ट करें इंडियन मिलिट्री और तंत्र में।
आपने आपने एक बहुत अहम बात की थी, आपने फॉर्मर सोल्जर्स की बात की थी, और मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कई फॉर्मर सोल्जर्स जो हैं, पूर्व सैनिक, इसको लेकर चिंता जतला रहे हैं। मसलन लेफ्टिनेंट जनरल विनोद भाटिया ने बहुत तल्ख शब्दों का इस्तेमाल किया है। उन्होंने कहा है कि सरकार ये योजना इसलिए लेकर आई है क्योंकि वो पेंशन देने से बचना चाहती है। उन्होंने सीधा हमला करते हुए कहा कि ज्यादा महँगा क्या है, पेंशन देना या दुश्मन के हाथ हार का सामना करना, क्योंकि आप एक ऐसे सोल्जर को मैदान में उतार रहे हैं जिसके मन में हमेशा यह असुरक्षा रहेगी कि मुझे चार साल बाद एब्जॉर्ब किया जाएगा या नहीं एब्जॉर्ब किया जाएगा, वो क्या सीमा पर खड़ा होके अपनी जान के आगे देश का मान सम्मान रखेगा। और यही नहीं, मैं आपको बताना चाहूँगा, मेजर जनरल यश मोर ने कहा है कि जो लोग ये स्कीम ला रहे हैं उन्हें ग्रामीण भारत का कोई अंदाजा नहीं है, उन लोगों का क्या होगा जो इतने अरसे से प्रशिक्षण ले रहे हैं। अ, अ,
अभिसार डीएस हुड्डा, आप उनका नाम आ, मैं लेना चाहूंगा। डीएस हुड्डा भारतीय सेना के बहुत ही प्रतिष्ठित जनरल हैं और कुछ दिन कुछ साल पहले वो रिटायर हुए।
हम्म,
उन्होंने कश्मीर में आर्मी को लीड किया हुआ है, कश्मीर जैसे स्टेट में।
हम्म,
उनका भी कहना यह है कि भाई ये न केवल हमारे सुरक्षा तंत्र के लिए रिस्की एक स्कीम है, उन नौजवानों के लिए ये असुरक्षा का एक बोध कराएगी, बल्कि रेजिमेंटल जो सिस्टम है, रेजिमेंट सिस्टम जो है पूरी आर्मी का भारत की, जो बहुत, जिसकी परंपरा, जिसकी बहुत विरासत है महत्वपूर्ण, उसको डिसरप्ट भी करेगा, डिसरप्ट करेगा।
हम्म। हम्म। और ये वो पॉलिटिकल पार्टी कर रही है जो राष्ट्रवाद के नाम पर राजनीति करती है। आप भी अगर कोई और
जी, अब देखिए एक बड़ा बड़ा मजेदार है कि ये तो वो लोग हैं जिनके नाम है, एक ऐसा शख्स जो लगातार तमाम टीवी चैनल्स पर बैठ के मोदी सरकार के हर फैसले पर उनके साथ खड़ा रहते थे, मेजर जनरल जीडी बख्शी, वो देखिए क्या कहते हैं।
हम्म।
वो मोदी सरकार से कह रहे हैं कि भगवान के नाम पर आप इसे मत करिए, क्योंकि आप IndianArmy को जो ऑर्गेनाइज्ड फोर्स है उसे एक क्वाजी स्ट्रक्चर में आप तब्दील कर रहे हैं, यानी पूरा का पूरा स्ट्रक्चर तब्दील कर देंगे और यह सेना कम से कम सीमा पर तो दुश्मनों से नहीं लड़ सकती है।
और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि इस सरकार की कोई जवाबदेही नहीं है।
और जीडी बख्शी के इस बयान के बाद तो यह साबित हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी आरएसएस ने जो उनके अपने विश्वस्त लोग हैं, रिटायर्ड अफसर, उनसे भी कंसल्ट नहीं कर रही है। तो ये कंसल्ट किससे कर रहे हैं?
उर्मिलेश जी उर्मिलेश जी इस इस एक मिनट, इस सरकार के जो सबसे बड़े सैनिक हैं, former army chief general VK Singh से जब पत्रकारों ने पूछा तो उन्हें खुद नहीं पता था।
और देखिए एक चीज, हाँ
आप ये बताइए, इससे ज्यादा हास्यास्पद बात क्या हो सकती है?
नहीं, कौन कंसल्ट, किससे कंसल्ट कर रहे हैं?
नहीं, और एक बात जो बहुत अहम अब सामने आई है जब हम चर्चा कर रहे हैं कि आप देखिए कि पहले दिन 21 साल छात्र जब सड़क पर उतरे, 23 साल आपने उसको बढ़ाई उम्र कि आप कब तक उसमें जा सकते हैं। और उससे भी अहम बात, कल जाकर ये बात आई कि नहीं इन्हें हम डिग्री भी देंगे और उस पर हम इग्नू से बातचीत कर रहे हैं। यानी इतना जो एक आप इतना अहम फैसला देश के ऐसे संस्थान के बारे में कर रहे हैं जिसके बारे में आप छप्पन इनकी छाती का सब दावा कर रहे थे, आपने ये तय नहीं किया कि आप इतने लोगों की भर्ती कर रहे हैं, चार साल बाद वे कहाँ होंगे?
हम्म। हम्म।
क्या सबको आप सोच रहे थे कि वो सिक्योरिटी गार्ड में हो जाएंगे, सब कहीं और चले जाएंगे?
हम्म।
तो इससे ये साफ है कि इनका एजेंडा दरअसल कुछ और है। अगर ये छात्र नहीं उतरे होते तो आज जो हम आपके सामने आ रहा है कि कम से कम इग्नू से बात हो रही है, कोई डिग्री आप इस इस डिग्री में ले लीजिए, वो पढ़िए, वो प्रेस रिलीज पढ़ने वाली है।
हम्म। हम्म। हाँ, हालांकि हम एक बात स्पष्ट कर दें, और ये बात हम लोग बार-बार कहते रहे हैं कि हिंसा किसी भी सूरत में समाधान नहीं है। जहां-जहां पर ट्रेनों को आग में झोंका गया है, मैं कहना चाहूंगा कि अगर ऐसे लोग हमारे सैनिक बनेंगे, मैं आपकी हताशा समझ सकता हूं, मगर किसी भी कीमत पर हिंसा जायज ठहराई नहीं जा सकती। इस देश के सामने ढेरों मिसाल है, सत्याग्रह का आंदोलन है, ShaheenBagh के आंदोलन को देखिए, किसान के आंदोलन को देखिए, उन्होंने हिंसा का रास्ता नहीं अख्तियार, अख्तियार किया। एक दो अपवाद हो सकते हैं, मगर बुनियादी तौर पर इनकी सफलता के पीछे जो वजह रही है वो है अहिंसा। और उर्मिलेश जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
हाँ देखो अभिसार, मेरा ये कहना है कि मैं बिल्कुल आपके इस आर्गुमेंट के साथ हूं कि किसी भी तरह की हिंसा आंदोलन को न केवल कमजोर करेगी बल्कि जनता में जो उस उसकी आवाज़ को एक्सेप्ट किया जा रहा है उसको भी उसकी तीव्रता कम करेगी। लेकिन मेरा ये कहना है कि नौजवानों ने एक बात कही है आज, वो लेटेस्ट है कि बहत्तर घंटे वो सरकार को समय दे रहे हैं, 72 आवर्स, कि इसमें सरकार को इस परियोजना को, इस स्कीम को वापस ले लेना चाहिए। मेरा मानना है कि सरकार को गंभीरतापूर्वक विचार करना चाहिए नौजवानों की बात पर, ताकि ये हिंसा का माहौल न पैदा हो और नौजवान भी तब तक हिंसा बिल्कुल न करें, किसी भी तरह की कोई कार्रवाई न करें, शांतिपूर्ण ढंग से धरना दे सकते हैं, प्रदर्शन कर सकते
देखिए हाँ
अफसोस की बात, अफसोस की बात, अफसोस की अफस, हम्म
हैं, लेकिन सरकार को इस पर विचार करना चाहिए, वापस लेना चाहिए इस, इस, इस स्कीम को।
जी
अफसोस की बात यह है कि बावजूद इसके हिंसा लगातार बढ़ रही है। भाषा में आपसे जानना चाहता हूं, किसान आंदोलन में जिस तरह से प्रधानमंत्री देश के सामने आए थे और कहा था कि मेरी तपस्या में कोई कमी रह गई, क्या आपको लगता है उसकी पुनरावृत्ति यहां पर भी होती नजर आएगी?
जी। क्योंकि देखिए एक बात मेरा कहना है अभिसार कि हमें ये भी सोचना चाहिए कि जो छात्र सड़क पर उतरे हैं, ये एक टेस्ट केस ये भी है कि कितने बड़े पैमाने पे वे छले गए हैं। 2014 से लेकर 2022, ये सोचिए कि इतने साल में जो नौकरियों का वादा था, और हम सब जानते हैं जो सरकारी आंकड़े हैं, 45 साल से ज्यादा पूरा जो रिकॉर्ड है, इतनी बेरोजगारी कभी नहीं रही थी पिछले 45 सालों में। तो ये नौजवान लाइफ एंड डेथ के बीच में झूल रहे हैं, इनका भविष्य। और ये भी ना भूलें कि हम हिंसा दिखा रहे हैं, लेकिन उनके सुसाइड्स जो हो रहे हैं, आत्महत्या करने पे जो मजबूर हो रहे हैं छात्र, जिन्होंने उम्र गंवाई है, मतलब 4 साल 5 साल।
आत्मा
तो इस लिहाज से मुझे लगता है कि ये समझना जरूरी है कि लोकतंत्र के जब सारे दरवाजे बंद हो रहे हैं, दिखाई दे रहा है कोई सुनने को तैयार नहीं, कोई बात करने को तैयार नहीं, 72 घंटे दिए हैं। आपका कहना सही है, तपस्या तो की ही नहीं मोदी जी ने, 2 करोड़ नौकरी दे दी होती तो 10 लाख की बात तो नहीं करनी पड़ती ना, कहाँ 2 करोड़ कहाँ 10 लाख।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो सारा ड्रामा है,
और और इसके अलावा एक और चीज आपने गौर की होगी, NupurSharma वाले मामले में भी मैंने बार बार अपने शोज में कहा था कि उसके जवाब में जब नमाजी सड़क पर उतरे, हिंसा का उन्होंने इस्तेमाल किया, वो भी सही नहीं था। मगर आपने प्रशासन के रवैये में फर्क देखा, सीधे बुलडोजर का इस्तेमाल किया, लोगों को टारगेट किया गया, मगर यहां पर अभी ये नहीं किया जा रहा है। दूसरी तरफ एक मीडिया है, उनके रवैये को देखिए, पहले भी मास्टर स्ट्रोक, अब भी मास्टर स्ट्रोक, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं अगर कल को मोदी सरकार इसे वापस ले लेगी तब भी मास्टर स्ट्रोक।
21 से 23 साल किया तो भी मास्टर स्ट्रोक हो गया
हाँ,
ये मास्टर स्ट्रोक मीडिया है कमाल का।
कि भाई आपने उम्र बढ़ा दी।
और कई आप तो आम लोग कह रहे हैं, देखिए आप तो मीडिया के पार्ट रहे अभिसार और अभी भी हैं, हम सब मीडिया कर्मी हैं और हम लोग मीडिया को एक बहुत महत्वपूर्ण अंग मानते हैं समाज का। लेकिन मीडिया के बारे में, मुख्य धारा मीडिया के बारे में आम आदमी कहने लगा है कि ये मशीन और मीडिया की सरकार है। अब मशीन किसको वो कहते हैं मैं नहीं जानता कि क्यों कह रहे हैं। हमने आम लोगों को कहते सुना ये तो मशीन और मीडिया की सरकार है। तो मैं कई बार पूछता हूं कि क्या मतलब आपका है, तो कहते हैं कि साहब इस सरकार को जो भी करना होता है मीडिया पहले कहने लगता है, सरकार जब फंस जाती है तो मीडिया कहता है मास्टर स्ट्रोक है। तो ये मीडिया सरकार की सेना है, ऐसा वो कह रहे हैं। सेना मतलब उनके, उनका ब्रिगेड है। तो ये एहसास अगर आम आदमी को हो जाए तो आप समझिए मीडिया कितना अविश्वसनीय हो चुका है इस देश का, खासकर टेलीविजन।
एक और चीज मैं आपको बतलाना चाहता हूं, इस सरकार की एक बहुत खास बात होती है, जब भी कोई संकट आता है इनके सामने तो स्पिन का सहारा लिया जाता है। आपको याद है जब किसान सड़क पर था तो उसमें खालिस्तानी एंगल जोड़ दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के अंदर सरकार ने दावा किया कि भाई खालिस्तानी घुस गए, कोई प्रमाण आज तक नहीं दे पाए हैं। उसी तरह से नागरिकता बिल के खिलाफ जब ShaheenBagh में आंदोलन हो रहा था तो उसमें पाकिस्तान एंगल ढूंढना, तबलीगी जमात मामले में पाकिस्तान एंगल ढूंढना कि भाई पाकिस्तान ने साजिश रची थी। अब यहां पर बहुत मुश्किल होने वाला है भाषा कि आप कहां से क्या एंगल जोड़ेंगे। और क्योंकि मैं देख रहा था Gorakhpur में आंदोलन हो रहा था, वहां जो आंदोलनकारी थे बाकायदा हाथ में तिरंगा लेके आंदोलन कर रहे थे, वो भी समझ गए हैं कि ये सरकार जो है राष्ट्रवाद का क्या खेल खेलती है।
देखिए, और एक बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि कुछ समय पहले ही छात्र नौकरियों को लेकर, भर्ती में घोटाले को लेकर सड़क पर उतरे थे, उनके ऊपर बर्बर लाठी चार्ज हुआ था, बहुत बड़े पैमाने पे रिप्रेशन हुआ था।
हम्म
दूसरी जो बहुत खास बात दिखाई दे रही है अभिसार, इसमें तमाम जगहों पे जो प्रदर्शन है, नारे प्रधानमंत्री NarendraModi के खिलाफ हैं।
हम्म
यहाँ टारगेट पे कोई और नहीं है। यहाँ पर सीधे सीधे लोग बोल रहे हैं कि मोदी जी को हमारी दुख दर्द से कोई मतलब नहीं, नौकरी से मतलब नहीं। और एक बात बहुत जो साफ है, तमाम पोस्टर्स में, तमाम नारों में, तमाम प्रदर्शनों में सब्र का प्याला टूट रहा है। उनका सब्र का प्याला छलक नहीं रहा है, टूट रहा है, क्योंकि उनको लग रहा है कि अब अगर हमने ये लड़ाई छोड़ दी तो उनका भविष्य पूरी की पूरी तरह से चौपट हो जाएगा। और ये सिर्फ छियालीस हजार, सिर्फ देखिए आप, ये जो सारा हंगामा है, सेना में भर्ती का जो ऑफर भी दिया है, लाखों में नहीं है, छियालीस हजार।
नहीं, मगर मैं आप दोनों से हम्म हाँ। हम्म
और आपके पास जो आंकड़े हैं, सेना ने इससे ज्यादा भर्तियां करनी थी जो पिछले चार सालों में नहीं की।
हाँ। जी नहीं, मगर मैं कुछ और पूछना चाहता हूं और बहुत त्वरित दस दस सेकंड आप दोनों से। भाषा कहनी है सब्र का प्याला टूट रहा है, मगर क्या आपको लगता है ये पार कर पाएगा उस उस राजनीति को, उस हिंदू मुस्लिम की राजनीति को जिसके बुनियाद पर यह सरकार अपना राजनीतिक वजूद बचाती आई है? दस सेकंड में।
अब सर, आ, मैं जितना ऑब्जर्व कर पाया हूं अभी तक इस, इस आंदोलन को, हालांकि ये असंगठित आंदोलन है, स्वतः स्फूर्त है, इसके पीछे कोई नेता नहीं है, कोई किसी भी तरह का सांगठनिक संरचना नहीं है, कि इसमें सर्व जातीय सर्व सामुदायिक लोग हैं। इसमें upper caste, lower caste, so called, मतलब जितने समाजों के लोग हैं, हर तरह के लोग हैं,
यानी कि उसे धर्म के साथ नहीं जोड़ा जा सकता।
जी, मेरा
बिल्कुल
भाषा त्वरित
मेरा
बिल्कुल नहीं।
त्वरित आपकी दस सेकंड में।
हाँ मेरा बिल्कुल साफ मानना है, छात्रों का जो आंदोलन होता है और खास तौर से नौकरी और अपने अस्तित्व को लेकर, जेपी आंदोलन से लेकर अभी तक हमने देखा है, यह तमाम समाज के different crossing crossing all the boundaries, caste, religion, area, सब जगह यह फैलेगा अगर सरकार जागी नहीं तो।
हम्म चलिए चलिए, तो ये था हमारा आज का पहला बड़ा मुद्दा और बहुत बड़ा मुद्दा था। आज का दूसरा मुद्दा है बुलडोजर की राजनीति। NupurSharma मामले को लेकर क्या आप जानते हैं, NupurSharma से आज तक एक सवाल नहीं पूछा पुलिस ने, आज तक सवाल नहीं पूछा। जब थाने की पुलिस ने उन्हें बुलाया था, उन्होंने कहा कि मुझे अभी चार पांच हफ्ते का वक्त चाहिए। मैं मानता हूं कि जो नमाजी सड़क पर उतरे थे, जो मुसलमान सड़क पर उतरे थे, हो सकता है, और सामने तस्वीरें भी आई कि उन्होंने हिंसा का सहारा लिया, मगर जिस महिला के बयान की वजह से बवाल मचा और उसके बाद जो बुलडोजर चलाया गया, उससे कई सवाल खड़े हैं। क्या है इस खबर का पंच उर्मिलेश जी?
प्रोफेसर RatanLal, हिंदू कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय, इतिहासकार हैं और पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, वो किसी पार्टी के प्रवक्ता नहीं है। उन्होंने अपनी एक टिप्पणी दी थी, उस टिप्पणी से हो सकता है हमारी आपकी असहमति हो और होनी चाहिए, लेकिन उनको गिरफ्तार किया पुलिस ने, वो जमानत पर बाहर आए और यहां पर पुलिस पूछताछ नहीं कर पा रही है। आप कल्पना कीजिए, तो ये अंतर साफ-साफ दिखता है अभिसार।
क्या है इस खबर का पंच भाषा?
देखिए, मेरा मानना है कि बुलडोजर वाले मामले में सुप्रीम कोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट को साथ साथ जो हाई कोर्ट्स हैं उन सबने लोकतंत्र को निराश किया। जो राहत और इंटरवेंशन करना चाहिए था वो नहीं करके बताया कि दो तरह के नागरिक इस देश में हैं, कुछ के लिए कानून है और कुछ के लिए बुलडोजर है। ये बहुत शर्मनाक और चिंताजनक है। अभिसार, आपका पंच क्या है इस खबर को लेकर?
आपने सुप्रीम कोर्ट की बात की भाषा, इस खबर में मेरा पंच यह है, मीडिया की संवेदनहीनता। मीडिया ने शालीनता की तमाम हदों को पार कर दिया। मैं एक न्यूज चैनल देख रहा था कि जुमे आ गया है और अब बुलडोजर चलेगा। इस तरह से आप एक पूरी कौम को, एक पूरे समुदाय को क्रिमिनलाइज करना, उनके सामने जिस तरह का संवेदनहीन रवैया अख्तियार कर रहे हैं, यह बहुत ही शर्मनाक है। तो चलिए बुलडोजर वाली बात करते हैं। यहां पर सीधी सी बात, यहां पर इतने सारे कानून हैं, इतने सारे अंतर्राष्ट्रीय कानून हैं जो साफ तौर पर कहते हैं कि अगर कोई अवैध निर्माण भी है तो आप उन्हें पहले नोटिस देंगे, आप उनका पुनर्वास करेंगे, आप उसकी जमीन तैयार करेंगे। ये तमाम चीजें नहीं हो रही हैं। इंटरनेशनल कानूनों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं भाषा। और सबसे शॉकिंग, सबसे शॉकिंग, कल जब सुप्रीम कोर्ट के सामने यह मामला आया है तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा जरूर कि भाई बुलडोजर चलाने से पहले आपको वार्निंग देनी होती है।
जी।
तो आप कर क्या रहे हैं माननीय महोदय, कर क्या रहे हैं आप?
महोदय देखिए, और एक बात बहुत साफ हो गई, कम से कम इस बार जो बुलडोजर चला है, कि सरकार अपने कुछ लोगों को, सब भारतीय नागरिक हैं, चाहे वो इलाहाबाद में जावेद का घर हो, आफरीन का घर हो, फातिमा का घर हो जो गिराया गया, वो भारतीय नागरिक हैं, उनका भी कानून के हिसाब से अधिकार उतना ही है जितना अभिसार का है, भाषा का है या उर्मिलेश जी का है। हम सब कानून की नजर में आज की तारीख में बराबर हैं। यहाँ डिस्क्रिमिनेशन है, खुद स्टेट बुलडोजर को ही इंस्टेंट जस्टिस बना रहा है, तुरंत आप तुरंत न्याय करिए, यानी बर्बर मध्ययुगीन जो एक कबीलाई मानसिकता है कि हमने सोचा कि वो न्याय चाहिए, न्याय तुरंत ऐसे होगा, ये बहुत खतरा है और डिस्क्रिमिनेशन है।
उर्मिलेश ji, how can the bulldozer be normal? आज के भारत का नया नॉर्मल बन गया है बुलडोजर, जहां आप बुलडोजर आप भी जानते हैं कि किन हालात में चला करता था एक जमाने में। अब बुलडोजर मानो एक कोलोसियम के अंदर एक पूरा एक तमाशा चल रहा है। रोमन्स के जमाने में जिस तरह से स्टेडियम में एक तमाशा चलता था, वो बुलडोजर की हैसियत हो गई है। वो बुलडोजर अपने नागरिकों पर चल रहा है और वो इस देश का नया सामान्य हो गया है। कितनी बड़ी त्रासदी है ये।
ये बेहद खतरनाक है और मैं समझता हूँ कि इस भारतीय लोकतंत्र में ऐसा कभी न सुना गया न देखा गया। मैंने इमरजेंसी भी देखी है और आपको बताऊं अभिसार, उस वक्त इमरजेंसी में बुलडोजर कुछ इलाकों में चले थे और उसको लोगों ने खारिज किया था, उसके खिलाफ आवाज़ें उठी थी। अदरवाइज अगर आप देखिए तो बुलडोजर केवल उसी केस में चलता था जब वाकई कोई बहुत बड़ा इंक्रोचमेंट है। लेकिन मेरा ये मानना है कि अपने देश में जो बड़े इंक्रोचर्स हैं, जो बहुत बड़ी बड़ी ज़मीनों को कब्जा किए हुए हैं, चाहे वो कारपोरेट हो चाहे बड़े नेता हो अलग अलग इलाकों के, वहां कुछ भी नहीं जाता, कोई बुलडोजर नहीं जाता। लेकिन बुलडोजर,
अरे सैनिक सैनिक फार्म्स में भाषा
देखिए और
आप बताओ,
इतने अवैध निर्माण हैं, वहां बुलडोजर नहीं
जी जी
नहीं जाता।
चलेगा। मैंने देखा है मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के बयान जो इस वक्त प्रदर्शन चल रहे हैं, उनके तेवरों में कोई तलखी नहीं है। अभी भी वो प्रदर्शनकारियों से अपील कर रहे हैं जो कि अग्निपथ के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं।
जी, और देखिए वहां तलखी नहीं है।
उनके तेवरों में वहां तलखी बिल्कुल नहीं है।
और वहां पे दूसरी बात देखिए, जो high court, Allahabad high court के चीफ जस्टिस गोविंद माथुर ने कहा कि अगर इंक्रोचमेंट को पर हर एक इंक्रोचमेंट पे आप बुलडोजर चलाने लग जाएंगे तो भारत के आधे से अधिक जो बस्तियां हैं वहां पर बुलडोजर पहुंचना पड़ेगा। और उन्होंने कहा, मतलब खुल के उन्होंने कहा कि ये नाइंसाफी है। तो एक बात तो बहुत साफ है अभिसार, जिसको लेके अब कोई भ्रम भी नहीं, सरकार का भ्रम नहीं, और मीडिया जिस तरह से चुन चुन कर दिखा रहा था, चुन चुन के इंस्टेंट जस्टिस को प्रमोट कर रहा था, उससे ऐसा लगता है कि एजेंडा बहुत साफ था। और वह एजेंडा वो भूल जाते हैं कि ये सिर्फ मुसलमानों पर ही नहीं है, दिल्ली में जो बुलडोजर चल रहा है, बाकी जगहों पर जो चल रहा है, ये बारी सबकी आने वाली है।
हम्म
और आप जो कह रहे हैं सैनिक फार्म, मेरा तो कहना है कि इस समय जो पूरा निर्माण कार्य देश की राजधानी दिल्ली देख रही है, उसमें जिस तरह से बिल्डिंगें गिरा रही हैं, वहां तो इंक्रोचमेंट नहीं है ना, वहां तो आप एक नए ढंग का विधान करते हैं।
हम्म हम्म
तो लोगों का जो राइट टू लाइफ है उसको खत्म कर रहे हैं, राइट टू प्रिवेसी को खत्म कर रहे हैं, जिसे कोर्ट को संज्ञान लेना चाहिए था।
मैं मैं अंत में आप दोनों से बहुत त्वरित रिएक्शन चाहूँगा। हम देख रहे हैं कि छात्रों का जो आंदोलन चल रहा है उनमें असंतोष है, अराजकता है, बेरोजगारों में अराजकता है, मुसलमान सड़क पर है। जब ये तमाम चीजें आपके सामने दिखाई दे रही हैं, ये देश की साख को नुकसान पहुँचा रही हैं, हमारे इंटरनल सिक्योरिटी को बर्बाद कर रहे हैं, क्या हम उम्मीद कर सकते हैं प्रधानमंत्री से इस खामोशी को तोड़ें? क्या हम आशावादी हो सकते हैं? 10-15 सेकंड में जवाब चाहूँगा।
मुझे लगता है आशावाद का आधार बहुत कम है अभिसार, बहुत कम है आज, क्योंकि मैं नहीं समझता कि जो टॉप पोजीशन पर बैठे हुए लोग हैं वो वो अचानक उनका विवेक जग जाएगा और सब कुछ जो उनके आदेश पर हो रहा है वो थम जाएगा, पुनर्विचार हो जाएगा, ऐसा नहीं लगता।
हम्म, हम्म, हम्म। उन्हें समझना पड़ेगा कि इससे देश में फायदा नहीं है, उन्हें बोलना पड़ेगा भाषा।
जी, और देखिए ना बोल के उन्होंने बहुत साफ कर दिया है कि वही इसके पीछे हैं। जो कुछ भी देश में इस समय हो रहा है, जो इतने बड़े पैमाने पे आक्रोश है, उसकी जिम्मेदारी सिर्फ दो लोगों पर बनती है, प्रधानमंत्री NarendraModi, गृह मंत्री AmitShah, और इसमें अगर आप मानिए, हालाँकि कोई उनका स्टेटमेंट नहीं आया, RajnathSingh जिनके पास सेना की कमान है, जो, लेकिन आप देखिए हर जगह हंगामा है और ये तीनों जो बहुत अहम लोग हैं ये चुप बैठे हैं।
जी बहुत बहुत शुक्रिया भाषा आपका और उर्मिलेश जी इंडिया की बात में शरीक होने के लिए। और हमें इस बात की खुशी है कि इस कार्यक्रम को लेकर आपकी बड़े पैमाने पर प्रतिक्रिया आ रही है और हमारा वादा है कि हर हफ्ते इसी तरह से तमाम बड़ी घटनाओं पर पैनी प्रतिक्रिया एनालिसिस हम आपके सामने लाते रहेंगे। अभिसार, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए अनुमति। नमस्कार।